Good morning plus one class. तो हमारे मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल थ्योरी के बाद हमारा अगला टॉपिक, जो हमारा लास्ट टॉपिक है इस यूनिट का, वो आता है Hydrogen bonding. इसी के साथ हमारे जो नोट्स है इस यूनिट के कंप्लीट होंगे। तो Hydrogen bonding क्या होता है? It is a very very most important, plus two के लिए भी इंपॉर्टेंट है, प्लस वन के लिए भी। यहाँ से कई क्वेश्चन बनेंगे। तो Hydrogen bonding और अलग-अलग यूनिटों में भी बनेंगे। तो चलो देखें, हम बात करेंगे क्वेश्चनों के बारे में भी। Hydrogen bonding क्या होती है? तो जैसे कि Hydrogen bonding के बारे में बात करूं तो जैसे कि एक मॉलिक्यूल है, वह दूसरे मॉलिक्यूल को अट्रैक्ट करता है, वह दूसरे मॉलिक्यूल के हाइड्रोजन को अट्रैक्ट करता है, और वो जो एटम अट्रैक्ट कर रहा है वो इलेक्ट्रोनेगेटिव ज्यादा है, तो उनके अट्रैक्शन को कहेंगे Hydrogen bonding. Hydrogen bonding मतलब एक मॉलिक्यूल का कोई इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम दूसरे मॉलिक्यूल के हाइड्रोजन को अट्रैक्ट करना Hydrogen bonding कहलाता है। Hydrogen bonding कौन बनाएगा और कौन नहीं बनाएगा, इसके लिए कंडीशंस हैं। नंबर एक, Hydrogen bonding वो एटम बनाएँगे जो हाईली इलेक्ट्रोनेगेटिव है। नंबर दो, Hydrogen bonding वे बनाएँगे जो स्मॉल साइज के। दोनों कंडीशन को फॉलो करेंगे वो बनाएँगे। यानी इन दोनों कंडीशन को यहां पर तीन ही एटम फॉलो करते हैं, नाइट्रोजन, ऑक्सीजन और फ्लोरीन। और कंडीशन ये है कि इनके साथ डायरेक्ट हाइड्रोजन भी जुड़ना चाहिए। जैसे in case of ammonia, water, HF, amines, alcohols, ऐसे मॉलिक्यूलों में ये आपस में Hydrogen bonding बनाएँगे। अब Hydrogen bonding बनाएँगे तो कितने टाइप की होगी Hydrogen bonding? तो टाइप ऑफ Hydrogen bonding के बारे में बात करते हैं। तो type of Hydrogen bonding, Hydrogen bonding दो प्रकार से होगी। यानी कैसे कैसे, एक मॉलिक्यूल दूसरे मॉलिक्यूल को अट्रैक्ट करे। अब एक मॉलिक्यूल खुद जैसे मॉलिक्यूल को भी अट्रैक्ट कर सकता है और किसी अलग मॉलिक्यूल को भी अट्रैक्ट कर सकता है। जैसे कि H2O का H2O से अट्रैक्शन। इंटरमॉलिक्यूलर Hydrogen bonding वो होती है जिसमें एक मॉलिक्यूल दूसरे मॉलिक्यूल को अट्रैक्ट करता है। H2O H2O को अट्रैक्ट कर रहा है, या फिर यहां पर H2O ammonia को अट्रैक्ट कर रहा है, H2O alcohol को अट्रैक्ट कर रहा है, H2O यहां पर कार्बोक्सिलिक एसिड को अट्रैक्ट कर रहा है, कार्बोक्सिलिक एसिड खुद को अट्रैक्ट कर रहा है, अमोनिया खुद को अट्रैक्ट कर रहा है, HF HF को अट्रैक्ट कर रहा है, वाटर HF को अट्रैक्ट कर रहा है। तो ये हो गई। यहां पर देखो सेम टाइप ऑफ मॉलिक्यूल भी अट्रैक्ट हो रहे हैं और अलग टाइप ऑफ अट्रैक्ट भी हो रहे हैं। जैसे इसके जो कई क्वेश्चन बनते हैं, क्वेश्चन क्या बनता है भाई, H2O is a liquid और H2S is gas. देखो H2O है ना, Hydrogen bonding बनाएगा, जिसकी वजह से H2O H2O को अट्रैक्ट करेगा, ज्यादा अट्रैक्शन हो जाएगा दो मॉलिक्यूलों के बीच में, और ज्यादा मॉलिक्यूल अट्रैक्शन होगा, मगर H2S में ज्यादा अट्रैक्शन नहीं होगा।
ज्यादा अट्रैक्शन होगा तो लिक्विड स्टेट आएगी, और वेरी कम अट्रैक्शन, वेरी लेस अट्रैक्शन होगा तो हमारे पास गैस बनेगा हमारे पास में। तो यहाँ पर H2O liquid क्यों है? क्योंकि Hydrogen bonding बना रहा है। आगे हम बात करते हैं जैसे कि alcohols are soluble in the water. हम और अलग ऑर्गेनिक कंपाउंड जैसे कि एल्केन, एल्कीन, अल्काइन, ये वाटर में सोल्यूबल नहीं होते, जबकि अल्कोहल एक ऑर्गेनिक कंपाउंड है वो वाटर में सोल्यूबल हो जाता है। एमीन्स एक ऑर्गेनिक कंपाउंड है वो वाटर में सोल्यूबल हो जाता है। कार्बोक्सिलिक एसिड वाटर में सोल्यूबल हो जाता है, मगर बाकी वाटर में सोल्यूबल नहीं है। इनका वजह क्या है? Hydrogen bonding, क्योंकि alcohol, amine, carboxylic acid water के साथ में Hydrogen bonding बनाएंगे। जैसे क्वेश्चन आता है कि कार्बोक्सिलिक एसिड का बॉइलिंग पॉइंट अल्काइल हैलाइड से ज्यादा है, एल्केन, एल्कीन, एल्काइन से ज्यादा है, अल्कोहल और एमीन्स का भी ज्यादा है, तो ऐसा वजह क्या है? तो इनकी वजह है कि कार्बोक्सिलिक एसिड आपस में Hydrogen bonding बनाता है, अल्कोहल के मॉलिक्यूल भी आपस में Hydrogen bonding बनाते हैं, एमीन्स भी आपस में Hydrogen bonding बनाते हैं। इसमें याद रखें कि जो नाइट्रोजन है वो वीक Hydrogen bonding बनाएगा अल्कोहल से, ओ से, और ओ वीक बनाएगा एफ से। ना मतलब सबसे ज्यादा स्ट्रॉन्ग Hydrogen bonding किसकी होगी? फ्लोरीन की, फिर ऑक्सीजन की, और फिर नाइट्रोजन की सबसे कमजोर रहेगी Hydrogen bonding, क्योंकि इनकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी घटती है। सबसे ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव एफ की है, फिर हमारे पास, और साइज भी छोटा हो गया है, ऑक्सीजन की इलेक्ट्रोनेगेटिव से कम है और नाइट्रोजन की ओर से कम है। जैसे यहाँ क्वेश्चन बनता है कि NH3 have the high melting point than PH3, वजह है NH3 Hydrogen bonding बनाता है आपस में NH3 और NH3 के बीच में। तो ये हो गए हमारे पास कुछ क्वेश्चन Hydrogen bonding से रिलेटेड। जैसे अब दूसरा टाइप मैं बात करता हूं Hydrogen bonding का, वो होता है इंट्रामोलिकुलर। एक तो था इंटर, इंटर का मतलब है अलग अलग मॉलिक्यूलों के बीच में, इंट्रा का मतलब हो गया है यहां पर एक ही मॉलिक्यूल में। इंट्रामोलिकुलर Hydrogen bonding, यानी इस टाइप की Hydrogen bonding एक ही मॉलिक्यूल में देखने को मिलती है। जैसे ये पूरा एक मॉलिक्यूल है, जैसे कि this is the nitrobenzene और दिस इज द OH अगले पोजीशन के ऊपर। तो यहां पर हम बात करें तो नाइट्रो ग्रुप और OH ग्रुप एक ही बेंजीन पे आए हैं, तो यहां पर देखें नाइट्रो का O OH के H को अट्रैक्ट कर रहा है, ये डॉटेड से दिखा रखा है, देखो Hydrogen bonding. और यहां जैसे कि हमारे पास बेंजीन के ऊपर कार्बोक्सिलिक एसिड भी है और बेंजीन के ऊपर OH भी है, तो कार्बोक्सिलिक एसिड का O इसके H को अट्रैक्ट कर रहा है, यहां का O इसके H को भी अट्रैक्ट करेगा, डबल Hydrogen bonding हो जाएगी यहां। और यहां देखें तो इसका O इसके H को अट्रैक्ट कर रहा है, तो एक इलेक्ट्रोनेगेटिव पार्ट दूसरे के H को अट्रैक्ट कर रहा है। यहां पर भी देखें, इसमें भी आप देख सकते हैं, यहां पर इसके H को ये इलेक्ट्रोनेगेटिव अट्रैक्ट कर रहा है, इसके H को ये इलेक्ट्रोनेगेटिव अट्रैक्ट कर रहा है, इसके H को इसने अट्रैक्ट किया, इसके H को इसने अट्रैक्ट किया, इसके H को इसने, ये देखें, ये देखें, तो यहाँ पर एक के मॉलिक्यूल के एच को दूसरे मॉलिक्यूल का इलेक्ट्रोनेगेटिव अट्रैक्ट करता है, ये होती है Hydrogen bonding. ये देखिए दो प्रकार से दिखा दिए, यहाँ पर एक मॉलिक्यूल दूसरे को अट्रैक्ट कर रहा है इंटरमॉलिक्यूलर, और यहाँ देखें कि एक मॉलिक्यूल का एक पार्ट उसी मॉलिक्यूल के दूसरे पार्ट के द्वारा अट्रैक्ट हो रहा है, इसे कहेंगे इंट्रामोलिकुलर Hydrogen bonding. तो it is very very most important topic. तो आप इस चीज के ऊपर इन चीजों करेंगे तो आगे हम अपने एनसीईआरटी क्वेश्चन के साथ में आएंगे। इस आज के लिए हमारे पास इतना ही टॉपिक है। And thank.